लॉजिकली अगर practice सीधी करोगे तो उसमें कुछ भी नहीं है। और इसको हिंदी से english करके देखो तो फिर सर इसका तो अंत ही नहीं है, फिर फिर नहीं खत्म होने वाली है ना, फ्लुएंसी बनेगी। फ्लो बनाना तो सीधा लॉजिकली practice करो, लॉजिकली चीजों के बारे में सोचो, ये सोचो कि क्या बोलने से क्या मतलब निकलता है। अगर आप किसी से बात करते हो डू यू कह रहे हैं तो समझ जाओ ये यू के बाद जो काम यहाँ पे आ रहा है, आप इसके बारे में ये जानना चाह रहे हैं कि इसे करते हैं क्या आप, उसे करते हैं क्या आप। जैसे मुझे नहीं पता सर आप में से बैठे एक भी बच्चे के बारे में कि आप अखबार पढ़ते हो नहीं पढ़ते हो, न्यूज़पेपर रीडिंग की आपकी हैबिट है या नहीं है, मुझे नहीं पता सर, मुझे जेन्युइन नहीं पता कि आप लोगों की अखबार पढ़ने की हैबिट है या नहीं है, आप रूटीन से इस काम को करते नहीं करते। तो देखिए अखबार पढ़ना तो रीड न्यूज़पेपर होता है, और इस काम के बारे में मुझे आपसे जानना है, मुझे ये जानना है कि इस काम को आप करते हैं क्या। कुछ नहीं करना सर, सिंपल। चलो चलो बोलो शाबाश, बोल के देखो, डू यू रीड, बस इतना सा है। अब इसकी बढ़िया practice कर दो। डू यू क्या होता है पहले बताओ सर, क्या आपको क्लियर हुआ? क्या डू से हम क्वेश्चन पूछ लेते हैं? अगर हमने डू यू बोला तो हम सामने वाले के बारे में क्या जान रहे हैं? हम ये जान रहे हैं कि क्या इस काम को आप, ये है डू यू का मतलब। तो जब भी हम किसी से पूछे क्या आप ये काम करते हैं तो डू यू लगा के पूछ लो, और डू यू के बाद वो काम आ जाएगा जिसके बारे में हम पूछना चाह रहे हैं। सर जल्दी उठना तो वेकअप अर्ली, क्या होता है? पूछो उठते हो क्या? बस सिंपल, उठते हो क्या? Do you wake up early. तो डू यू तो आपके टंग पे हो जाना चाहिए ना, डू यू ये तो बोलना ही चाहिए, डू यू ये तो आपके टंग पे होना चाहिए। जल्दबाजी करना हो तो मेक, पूछो करते हो क्या? पैसा बर्बाद करना हो तो स्क्वेंडर, स्क्वेंडर, पूछो करते हो क्या? धूप में बैठना होता है सिट इन, इन द सन या इन सन, पूछो बैठते हो क्या? इतना आसान है english में, कुछ है ही नहीं यार। इट्स अ केक वॉक, बहुत आसान है बच्चों, it's a cake walk. Sir basic बनाओ ना सर, सिंपल। ये जो मैंने बोला अभी, इट्स, इट्स के बाद अ, अ के बाद केक वॉक। गुड़े बेटे अ केक वॉक का मतलब होता है वेरी इजी। जब हम चीजों को कहते हैं ना वेरी इजी। सर मैं spoken की क्लास में दो तरीके से practice करवा सकता हूं। एक तो मैं क्या करूं, वही बहुत डेप्थ में ले जाके ग्रामर का डिस्कशन करूं।
एक मैं क्या कर सकता हूँ, सीधा आप लोगों के टंग पे english को चढ़ाने की कोशिश करूँ। सिंच भी लगा सर, बिल्कुल। या तो अ केक वॉक कह दो या फिर कह दो अ सिंच। अ सिंच का मतलब भी बहुत आसान होता है सर, वेरी इजी। पूरा बोले सर इट्स, बोले मेरे साथ बोले it's easy, it's very easy, it's a cake walk, it's a cinch. कहना पड़े बहुत आसान है भाई साहब, इट्स अ केक वॉक बहुत आसान है भाई साहब, it's a cake walk, it's a cake walk. Sir do you की practice मत छोड़ो पहले। पता है डू यू कब बोलते हैं? किसी से आप बात करें और जानने की कोशिश करें जिससे मैं बात कर रहा हूं वो करता है नहीं करता है, ये वाला काम। डू यू, हाँ जी, डू यू। पूछना जरा फेसबुक चलाते हो? डू यू यूज, पूछो व्हाट्सएप चलाते हो? डू यू यूज व्हाट्सएप? तो डू यू यूज व्हाट्सएप का मतलब है कि आप व्हाट्सएप चलाते हैं। तो डू की practice करनी है आप लोगों को। अगर यही क्वेश्चन आपने डू यू से बदल के डिड यू कर दिया तो आप किसी दिन के बारे में सबसे पहले से जल्दबाजी मत करना। पास्ट तो आपने देख लिया, पास्ट तो आपने बोल भी दिया, पर पास्ट से मतलब क्या है? पास्ट का कोई टाइम देख के बात करें। अजय, पास्ट का कोई टाइम देखकर बात करें। जैसे अजय मैं आपसे पूछूं बेटे कल अखबार पढ़ा था, अब देख बेटा कि कल अखबार पढ़ा था तो अजय ये देख कल जो है वो पास्ट है, तो पास्ट का कोई टाइम दे। मैंने कहा बेटे आज अजय सुबह अखबार पढ़ा, ये भी पास्ट है। कल रात बेटे खाना खाया, ये भी पास्ट है। कल रात बेटे खाना खाया तो ये पास्ट है। पर ध्यान से देखिए इसमें हमने कल रात कह के बात की, कल रात मतलब वो रात जो चली गई, तो अब पास्ट का टाइम आपके दिमाग में है और उस पास्ट के टाइम को लेकर आप क्वेश्चन पूछे, करा क्या आपने? डिड यू, क्या पूछेंगे सर? डिड यू डिनर खाना क्या था? Eat, take dinner, have dinner. बोलते क्यों नहीं सर? कंजूस आदमी हो गए आप। चलो समझ फिर से देखो, डिनर करना क्या होता है? टेक डिनर। हाँ जी, दूसरा वर्ड क्या है? ईट। तीसरा क्या है? एवरीबडी। तो पूछो कल रात खाया आपने डिनर? हाँ देखो कितनी बड़ी english, कुछ तो ऐसे खा गए सर, देखो कमाल, देखो उनका बोलने का, मुझे लगना चाहिए मैंने बोल दिया, मतलब मुझे फील होना चाहिए उनको देख के कि उन्होंने बोल दिया है, सारा खा गए। आप बेटे नाश्ता ही कर लेते सुबह सुबह, इतनी भी भूख कैसी, संडेंस ही खा गए हैं। चलो शाबाश, did you take dinner last night? एक बार फिर से पूछो, पूछो कल पढ़े थे? नहीं, हाँ बिल्कुल, पूछो कल पढ़े थे क्या? practice करो, चलो ठीक से। पढ़े थे क्या कल? डिड यू स्टडी? कल अखबार पढ़ा आपने? Did you read newspaper? कल एक्सरसाइज की? Did you take exercise yesterday? Walk पे गए थे क्या? Did you go for a, did you समझ में आया सर? नहीं पूछो वॉक पे जाते हो क्या आप? पूरा बोलो फिर से। अखबार पढ़ते हो क्या? Do you read? सोचो अगर यही क्वेश्चन आपका बदल जाए टाइम के साथ, विल यू, तो इसका मतलब आप पूछ रहे करोगे क्या? करोगे क्या भाई साहब? अब देखो एक बात कॉमन से देखना सर, आपने गौर दिया हो, बात पे ध्यान दिया हो, english में क्या चीजें, कंसेप्ट्स में ये क्लियरिटी होनी चाहिए, ये क्लियरिटी होनी चाहिए। चाहे आपने डू यू बोला, डिड यू बोला, विल यू बोला, वर्ब की तो फर्स्ट फॉर्म ही लगी। समय की पहचान कहां से होगी? वर्ब से नहीं हुई। आपने डू लगा के रूटीन दिखा दिया, डिड लगा के पास्ट दिखा दिया, विल लगा के फ्यूचर दिखा दिया, तो वर्ब तो फर्स्ट ही रही। तो english को पूरे वर्ल्ड में सबसे ईजीएस्ट लैंग्वेज में से क्यों माना जाता है, सबसे आसान भाषाओं में से इसको क्यों माना जाता है? क्योंकि इसमें ज्यादा एफर्ट्स लगाने नहीं सर। देखो ना, english में मेरा मेरी माय है, मेरा भी माय है, मेरी भी माय है। हिंदी में देखो मेरा भाई मेरी बहन, बदल गया वर्ड, जबकि दिखाना मेरा ही था। तो कंपैरेटिवली हिंदी में तो कई गुना ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है सर, english में तो मेहनत ही नहीं है। और ये बात वही व्यक्ति फील कर सकता है जो दोनों भाषाओं को बारीकी से जानता हो। तो मैंने कंपैरेटिवली हिंदी की ग्रामर बहुत पढ़ी, english की ग्रामर बहुत पढ़ी, और मुझे बाद में लगा यार हिंदी में तो कितना डेप्थ जाना पड़ता है यार, english में तो कुछ भी इतना डेप्थ नहीं है। हिंदी में तो इतना डेप्थ है सर, english में तो उसकी कंपैरिजन में कुछ भी नहीं है। तो वो तो बहुत बहुत आसान भाषा है, मेहनत भी बहुत कम करनी है। एवरीबॉडी यस नो? तो आइए ना मेरे साथ एक बार बात करते हैं सर। देखिए क्या बोला, do you, did you, will you, past का है तो फ्यूचर में पूछें, करते हो क्या? और फिर वो काम ले आओ जिसके बारे में हम पूछ रहे हैं। एक लास्ट practice ढंग से बढ़िया बोल के दिखाना सर। रेडी ना? Are you sure?
सर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है, वर्ब भी वही लेके आऊँगा सर। योगा करना होगा डू योगा। बेटे डू दो होते हैं सर, एक करने वाला डू होता है, एक पूछने वाला डू होता है, दोनों को मिक्स मत कर देना। ये डू कर नहीं रहा, पूछ रहा है, और ये डू योगा के करने के लिए आया है। पक्का? पूछो तो मेरे से, योगा करते हो? डू यू? पूछो करा था क्या? डिड यू? करोगे क्या? एक्सरसाइज करो तो टेक एक्सरसाइजेस, फिजिकल एक्सरसाइज करो तो टेक फिजिकल। पूछो करते हो क्या? करी थी क्या? करोगे क्या? बस इतना ही बोलना है। Do you, did you, will you. Question ऐसे ही बनेगा सर, करते हो क्या, करा था क्या, करोगे क्या। अब इसमें थोड़ा सा आगे की तरफ ले आते हैं सर। अब ये तो पहला स्टेप था इसमें सर, अब इसमें नेक्स्ट आ जाएगा सर। पहला वर्ड आज का वहाँ से चेंज करते हैं सर, ये वाले को लेकर आते हैं। क्या लिखा है सर? किसी भी व्यक्ति से अगर घड़ी का टाइम पूछना हो, कितने बजे, घड़ी का टाइम पूछना हो तो सबसे बेस्ट वर्ड बोर्ड पे लिखा, क्या लिखा है? पूछो मेरे से सर, अखबार कितने बजे पढ़ते हो? सर देखो क्वेश्चन देखो, आवाज में बढ़िया दम ले आओ सर। पूछो एक बार दोबारा से आते हैं सर, ये पूछो अखबार कितने बजे पढ़ते हो? अभी डू से बोलेगा, डिड से या विल से, क्योंकि आप रोज का क्वेश्चन पूछ रहे हो। What time do you read? पूछो कितने बजे पढ़ोगे? बेटा गलती से डिड पे मत जाओ, पढ़ोगे मैंने पूछा है, तो ये काम हुआ या होगा? तो what time, what time will you read? पूछो येस्टरडे, यानी कि कल कितने बजे पढ़ा था? What time did you read newspaper yesterday? ये होता है सर व्हाट टाइम। टाइम पूछते हैं कितने बजे, what time do you, what time will you, what time did you. और थोड़ा सा और practice करते हैं सर। व्हाट टाइम के बाद यहाँ पर दूसरा वर्ड आता है सर, इसमें आता है हाउ लॉन्ग। हाउ लॉन्ग का मतलब होता है बच्चों कितने समय के लिए, कितनी देर के लिए, कितना समय, कितनी देर, मतलब हाउ लॉन्ग। जरा पूछिए कि आप अखबार कितनी देर पढ़ते हैं, फिर से बोलो, how long do you read. पूछो कितनी देर पढ़ा था। आवाज कहाँ चली जाती है बेटा? येस्टरडे कितनी देर पढ़ा था बोलो, how long, how long did you read newspaper yesterday. पूछो कल कितनी देर पढ़ोगे।
How long will you read newspaper? What time do you मतलब कितने बजे करते हो? व्हाट टाइम डू यू का व्हाट टाइम डिड यू कितने बजे किया? व्हाट टाइम विल यू कितने बजे करो? हाउ लॉन्ग डू यू कितनी देर करते हो? हाउ लॉन्ग डिड यू कितनी देर? हाउ लॉन्ग विल यू कितनी देर करोगे? पूछना कल आपने वेट कितनी देर किया मेरा? कल आपने मेरा वेट कितनी देर किया? How long did you wait? Sir ये, ये वेट वाली वर्ब बदलती है क्या? अगर क्या आ गया बोलना पड़ेगा, क्या आ गया? डिड, तो वर्ब की हमेशा फिर वर्ब बदली नहीं जाती। ये ग्रामर आपकी अच्छी होनी चाहिए कि डू, डिड, विल इनके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। एक बार दोबारा से पूछते हैं, कल आपने मेरा वेट कितनी देर किया? How long did you wait for me yesterday? कल रात आपने टीवी कितनी देर देखा पूछना। येस्टरडे भी कह सकते नहीं तो लास्ट, एक बार लास्ट पूछो। सब जब तक एक स्वर में नहीं आएंगे बार बार बोलते रहेंगे। पूछो दोबारा से, how long did you watch TV? बहुत बढ़िया। अब इसका जवाब देखते हैं सर। अगर मुझे ये बताना पड़े कि मैंने टीवी, अब इसका आंसर पे आ जाओ सर। सर ध्यान देना, यहां पर मैं इसे इस तरफ लेके जा रहा हूं सर। चेक करेंगे यहां पर जब हम बात कर रहे हैं डू से तो ये रूटीन है, रूटीन में पहली फॉर्म आती है, तो जब मैं इसका आंसर दूंगा तो वो भी फर्स्ट फॉर्म में दूंगा। जैसे आपने मेरे से पूछा how long do you read newspaper, तो मुझे कुछ नहीं करना सर। अगर कोई काम मेरे जीवन में रोज होता है तो आई रीड, पहली फॉर्म, यानी कि वर्ब की पहली फॉर्म से हम ये दिखा सकते हैं तो ऐसा होता है। मैं जो भी पढ़ता हूं आई रीड न्यूज़पेपर, और जितनी भी देर पढ़ता हूं फोर करके मैं बता दूंगा। कैसे बोलूं मैं 20 मिनट अखबार रोज पढ़ता हूं, आई रीड न्यूज़पेपर फॉर, ये फोर करके हमने उस टाइम को बता दिया जितनी देर ये काम करते हैं। थोड़ा सा नीचे की तरफ आइए। जब आपने मेरे से पूछा कि did you take dinner last night या फिर did you do yoga yesterday या how long did you do yoga yesterday, तो मैंने कुछ नहीं करा सर, पास्ट था तो डू का सेकंड फॉर्म ले डिड।
I did, और जो मैंने किया था वो था योगा, और जितनी भी देर मैंने किया फोर करके मैं बता दूंगा कितनी देर मैंने किया। तो yesterday I did yoga for thirty minutes, yesterday I did yoga for thirty minutes, यानी कि कल मैंने तीस मिनट योगा किया। तो यानी कि पास्ट में जब कोई बात पूछेंगे तो डिड आएगा, डिड आ गया तो वर्ब की पहली फॉर्म आएगी, पर जब जवाब देंगे तो डिड हट जाएगा और जो भी काम था उसकी सेकंड फॉर्म आ जाएगी। जैसे रीड होता तो रेड हो जाता, I read newspaper for thirty minutes yesterday, I read newspaper for thirty minutes yesterday. Second form से जवाब क्यों दिया? क्योंकि आपने पास्ट का क्वेश्चन पूछा था। आपने पूछा हाउ लॉन्ग विल यू, तो मैंने जवाब में दिया आई विल। आपने विल में बात पूछी तो जवाब भी विल में ही आएगा, और विल अपने आप में टाइम दिखाता तो उसके साथ फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, आई विल डू योगा। उसने कहता है अच्छा अच्छा चाय पीते हैं, लेट्स, कह चल चाय पीते हैं, लेट्स, फिर से बोलो, हाँ जी। उसने कहा नहीं यार धन्यवाद, नो थैंक्स। जब कहते नहीं यार धन्यवाद, नो थैंक्स, तो उससे पूछा क्या हुआ, व्हाट हैपेंड, फिर से बोलो व्हाट, कह रहा चाय पीऊंगा यार मैं, नहीं सॉरी वो मैं योगा करूंगा, आई विल, फिर से आ जाओ, कहते चल चाय पीते हैं, लेट्स, उसने कहा नहीं यार धन्यवाद। उसने कहा क्या हुआ, उसने कहा मैं एक्चुअल में योगा करूंगा, आई विल, उसके बाद पीऊंगा, देन, उसके बाद पीऊंगा, then, then I will take tea, पीऊंगा ना, पहले मैं, फिर मैं, दोनों काम अभी, और जो काम अभी तो उसमें तो विल आता है। एवरीबडी छोड़ो बात को, पूछो कल चाय पी आपने, डिड यू टेक टी? हाँ, पता नहीं कैसे वो बोल के देखो, यस यस आई, यस आई, कौन सी फॉर्म आएगी? आपने पूछा डिड यू, तो मैं हाँ में जवाब दे रहा हूं ना, यस आई टुक टी। पूछो चाय पीते हो क्या?
अब देखो यस आई टेक आएगा, टुक नहीं आएगा। सर सबसे बेसिक फॉर्मेट होता है, जैसे जो बच्चे आइल्स की प्रिपरेशन करते हैं ना, उनका सबसे पहले ये तीन टेंस क्लियर होने बहुत जरूरी है। फर्स्ट फॉर्म कब लगती है, सेकंड फॉर्म कब लगती है और विल कब लगता है। सबसे मेन इन तीन टेंस में उनसे बात पूछी जाती है। आइल्स के कोर्स का जो मेन ग्रामर है सर, थर्टी से फोर्टी परसेंट ग्रामर ये तीन चीजें। जिस बच्चे के तीन कंसेप्ट क्लियर है उसको फोर्टी परसेंट तक english तो ग्रामर की मतलब आइल्स की ओके है। तो ये सारी चीजें वहां पे बहुत मायने रखती हैं सर पेपर में। वो देखता है यार बच्चा पास्ट में बात नहीं कर पा रहा है, फ्यूचर में विल नहीं लगा रहा है, रूटीन में फर्स्ट फॉर्म नहीं लगा रहा है, कोई भी फॉर्म लगा दे रहा है। और ये गलती सबसे पहले ऑब्जर्व करती है। अब जैसे मान लो मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ, बात कर रहा हूँ और बात करते करते मैं आप लोगों से बात करना शुरू कर दूं जैसे कि पास्ट के बारे में है बेटा, अपने कोई पास्ट एक्सपीरियंस के बारे में बात करूं। अरे last Sunday I and my family went to Delhi, there we enjoyed a lot. Actually we visited many places there like science museum, Red Fort and many more. The best thing which we really enjoyed was the food. The food was very good. अब देखिए मैं सारी बात पास्ट में बोल रहा हूँ, तो जब मैं पास्ट में जा रहा हूँ सेकंड फॉर्म, जैसे द फूड इज पास्ट कहते तो the food was, it is past कहते तो it was, second form. Enjoy past कहते तो एंजॉयड, विजिट पास्ट कहते तो विजिटेड, सी पास्ट कहते तो saw. Last night I went to a birthday party. It was very good. The cake was very delicious. The cake was very delicious, sir. The cake is नहीं पास्ट वाला था, the cake was. The party is नहीं, the party was. I go to नहीं, I went to the party. आपने पूछा आज का क्या प्लानिंग है, मैंने कहा टुडे यार actually I am very busy. First I take my batch, then I go to Delhi, there I will meet my friends and then I have a meeting with them, then I will. अब सब मैं विल में बोल रहा हूँ क्योंकि सारे काम अभी होंगे, जो काम हमें लगता होंगे तो विल, विल के बाद पहली form. The best part of your day, मैंने कहा the best part of my day is my morning. मेरी सुबह मेरी हमेशा बेस्ट पार्ट होती है। हाउ, कैसे? तो आपने कहा यार actually I always wake up early in the morning, मैं जब सुबह सबसे जल्दी मतलब बहुत जल्दी उठ जाता हूँ। I wake up early in the morning, then I take a glass of water, then I store for some time, then I get fresh, then I spend some time with my family. This is the best part of my day.
I discuss with them about my career, the problems. अब यही यही होगा बेटा, बैठो। I discuss about my career, my planning, my future planning. I discuss. तो ये डिस्कस पहली फॉर्म मैंने क्यों लिखी? क्योंकि रोज ही ये होता है, डेली मैं डिस्कस करता हूँ। Yesterday I discussed, today I will discuss. Sir बात हुई, मैंने कहा नहीं बेटा, टुडे आई विल डिस्कस। हाँ, येस्टरडे आई डिस्कस्ड दैट। अब देखो येस्टरडे आई डिस्कस्ड, तो बातचीत करते वक्त आप लोगों ने देखी किस तरीके की बात को देखा। I discuss, I discussed, I will discuss, I tell you, I will tell you, I told you. ये बेसिक sentences है। आई टोल्ड यू, मैंने कहा था तेरे को, मैं हमेशा कहता हूँ तेरे को, I tell you, I will tell you, बता दूंगा, बता दूंगा, बोलते हैं ना सही, बता दूंगा यार, आई विल टेल यू। अब देखो ना, ये जो चीजें भाषा में बोल रही हैं वो ऐसे बोलती हैं सर। बच्चों डू यू, डिड यू और ये विल यू सब समझ में आया? आर यू श्योर? एक तो था डू यू और एक था डिड यू, एक था विल यू। एवरीबडी?